नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में class 10th का मैथ का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताऊंगा। क्वेश्चन है 96 और 404 के अभाज्य गुण, गुणनखंड विधि द्वारा एल लस और मस ज्ञात करना है। यानी इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अभाज्य गुणनखंड विधि से लस और मस कैसे ज्ञात कर सकते हैं। अगर आप class 10th का स्टूडेंट है तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो देखिए, इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, ध्यान रखिएगा, 96 यानी 96 का अभाज्य गुणनखंड निकाल लीजिए। 96 का अभाज्य गुणनखंड निकालिएगा तो सबसे पहले 2 से दीजिए, यानी अभाज्य संख्या से ही देते रहिएगा। 2 से दीजिएगा तो कितना मरतबा लगेगा, दो चौका आठ, दो अट्ठे सोलह, फिर 2 से लगेगा तो कितना हो जाएगा, 24, फिर 2 से देंगे तो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा, और फिर 2 से देंगे तो कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, और फिर 2 से देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ 3 हो जाएगा, और फिर अब 2 से नहीं, अब 3 से लगेगा तो 3 एकम 3। और इतना आपको पता होगा कि अभाज्य गुणनखंड कैसे निकालते हैं। अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए हम अभाज्य संख्या से ही हमेशा भाग देते रहते हैं। जैसे मान लीजिए पहले 2 से देंगे, अगर 2 से नहीं लगेगा तो 3 से देंगे, 3 से नहीं लगेगा तो 5 से देंगे, 5 से नहीं लगेगा 7 से देंगे। इसी तरह से आप दे सकते हैं, ठीक है ना। अब नेक्स्ट नंबर है 404। अब इसको भी करेंगे गुणनखंड, तो 2 से देंगे तो कितना होगा, 2 से देंगे तो 202 आएगा, और फिर 2 से देंगे तो कितना आएगा, 101 आएगा। अब देखिए 101 अभाज्य संख्या इसमें अब किसी से नहीं लगेगा, ठीक है ना, याद रखिएगा 101 में अब किसी से नहीं लगेगा। तब इसके आगे क्या करना है, ये थोड़ा बड़ा है, अब बड़ा नहीं दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब क्या करते हैं, आसान है, देखते रहिए, बिल्कुल कुछ ही देर में समझ जाइएगा। तो देखिए 96 का गुणनखंड कितना है, 2 गुने 2 गुने, यानी कितना 2 है, 5 2 है, तो आप 5 2 दे दीजिए, और 1 3 है। आप इसको चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, कितने 2 है, 5 गो 2 है तो 2 पर पावर 5 और 1 3 है तो 1 3 दे दे सकते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए 404 का इसका गुणनखंड कितना है, 2 2 आया है और 101 आया है। इसको भी आप इस तरह से लिख सकते हैं, 2 का गो है, 2 है तो 2 स्क्वायर और यहाँ 101। अब देखिए अब क्या निकालना है, चलिए बताते हैं। पहले LCM है यानी लसा है तो लसा लिखेंगे, लसा, लसा यानी LCM, ठीक है ना। लसा किसका, 96 और किसका है, 404 का है। देखिए लसा भी आसान है, यहाँ दो के पावर कितना है, फाइव है, यहाँ दो के पावर कितना है, दो है, तो अधिक पावर कितना है, पाँच, तो आप पाँच, दो पर पावर पाँच लिख लीजिएगा, अधिक पावर वाला लिखिएगा, ठीक है ना। यहाँ दो ही पावर था, यहाँ पाँच पावर था, तो पाँच वाला हम लिख लेंगे, जो अधिकतम पावर होगा ना वही लिखेंगे, समझे। यहाँ तीन का एगो है, एक ही है, यहाँ एक भी नहीं है तो एक लिख लेंगे, और 101 भी अकेले है तो यहाँ अकेले 101 दे देंगे। अब देखिए गुना कर लीजिए, ठीक है ना। गुना करने के लिए आपको क्या करना है, दो, दो गुने तीन गुने दस है, यानी दो के पांच बार आप गुना कीजिएगा, तो कर दीजिए दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने तीन गुने एक सौ एक, ठीक है। तो सबको गुना कीजिएगा ना तो आपको याद रखिएगा आएगा 96 96 आएगा। अब गुना करके देख सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद एलसीएम निकल गया, याद रखिएगा दो पर पावर पाँच है तो आप पांच बार ना लिख कर एक बार अलग हल करके यहाँ लिख के फिर इतना से गुना कर सकते हैं, याद रखिएगा। लेकिन मैं आपको समझाने के लिए इस तरह से दे दिया हूँ, आप भी इस तरह से दीजिएगा तो बेहतर होगा। और यहाँ भी देखिएगा, आप इतना ही पर छोड़ दीजिएगा और इतना ही पर छोड़ दीजिएगा फिर भी चलेगा, ये नहीं दीजिएगा फिर भी। और यहाँ अधिकतम कितना दो है, पाँच, यहाँ दो है दो बार, तो यहाँ अधिकतम पाँच बार लिख देंगे। फिर एक तीन बार है, यानी तीन एक बार है और एक सौ एक एक ही बार है। अब देखिए एचसीएफ निकालेंगे, एचसीएफ यानी मसा लिखिएगा, एचसीएफ कितना 96 और 404 का। एचसीएफ निकालने के लिए क्या करना है आपको, इसमें जो कॉमन होगा, क्या होगा कॉमन। देखिए इसमें कॉमन कितना है, इसमें क्या गो दो कॉमन है, इसमें दो गो दो इसमें भी है, दो गो दो इसमें भी है, तो कॉमन यानी दो गो दो हो जाएगा, तो दो दूना चार, यही क्या हो गया एचसीएफ हो गया। इसी तरह से आप बना सकते हैं, समझे ना। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।